प्रदेश के परुकबाद की मुहम्दाबाद इलाके में गुरुवार को उस वक्त खड़कम मच गया जब एक सिर्फिरे अपराधी ने करीब 23 बच्चों और महिलाओं को अपने घर में बंदक बना लिया स्वताल में इलाज के दौरान मौत हो गई ऑपरेशन मासों में शामिल पुलिस कर्मियों को सरकार की तरफ से 10 लाख रुपाए के इनाम की घूशना की गई है कई बार उससे निगोशेट करने की कोशिस की गई ये ऑपरेशन करीब 8 घंटे तर चला और उस 8 घंटे के दौरान डिस्ट्रिक माइजिस्ट्रेट और SSP ने टेलिफोन के दौरा मुबाइल फोन के दौरा उससे बाचित कटे का प्रयास किया इसके पहले हमारी SOG टीम की एक टीम का एक मेंबर वहां गया उसके ओपर फायर किया गया जिससे वो इंजर्ड हो गया इसके अलावा भी SHO पे भी एक फायर हुआ जो वो भी घायल हुआ इसके करम में जो है लगाता DMSP मौके पर थे आई जी फिर कानपूर से रवाना किये गये थे मानी मुखवंत्री जी ने निर्देशित किया कि आई जी तुरंद मौके पर पहुंचे हैं आई जी पहुंचते ही फिर सक्री हुई पुलिस और UP पुलिस के कुछ जवान जो है से अंदर गुसे इतने में उसको लगा की पीचे से घोश रहे हैं उसमें मुटवेड़ हुई या यह जो सुभाष बाथम नाम का वेक्ति था इसको जो है इसकी मौत हुई है और इसको जो है मार गिराए गया है और साथ ही जितने बच्चे अंदर से सब को जो है सकुशल ब जोवेश अगर तुम बोले तो उड़ा दूगा है क्या आप लोग कुछ खाने पीने के लिए रहा थो हुआ है लगब आठ घट्टे चला मौमदाबाद को बालिश्चे के तर्फिया भाओं का यह आपने सब्सक्ता फुर्वक्त पूरा तभिया है अगर तक बनाए गए थे उन्हें आरूपी की गिरफ से बाहर किया है बच्चे प्रिकान लिए गए हैं अप राधी पुलिश की मुट्वेल में मारा गया है किस तरह से आठ गंटे बीते हैं कि आपके पास नहीं रहा है और कैसे आठ गंटे रोते थे बहुत तक तो बड़े गंटे हमने काट पाई बड़े कर दो कि आप लोगों मतलब मुसाहता करी तो मतलब बच्चे आपको सुरक्षित मिल गया पर नहीं सुरक्षित कर रहे हैं पुलिस ने अच्छा काम किया है तो जिन माताओं आप मावाँ के बच्चे मिल गए हैं उन्हें अब भूत अपार पुसंता है आप देख रहे हैं बाज कि आपको देख दो ट्रकान